तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी second semester के Geography यानी कि भूगोल के most important question and answer के बारे में। आज की ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली जिनकी परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है और उनकी परीक्षा रिटर्न बेस पे होने वाली है, यानी कि लिखित होने वाली है। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए, आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है, ठीक है, वो क्वेश्चन है, प्रजाति की परिभाषा दीजिए। तो यहाँ पर प्रजाति की परिभाषा लिखिए, आपको पढ़ लेना है। और अलग-अलग जो विद्वान जैसे कोबर और प्रोफेसर ब्लॉस, इन दोनों विद्वानों के अनुसार इसकी परिभाषा अलग-अलग अलग-अलग है किसकी, प्रजाति की। लेकिन मुझे एक अच्छी परिभाषा लगी, एकदम सटीक, एकदम सिंपल, वो मैं आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ। वो आप तैयार कर लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके पे और बहुत ही जल्द समझ में आ जाएगी, ठीक है, बहुत ही इजी वर्ड में है, ठीक है, परिभाषा वो। चलिए दिखाते हैं आपको। तो प्रजाति की सबसे सिंपल परिभाषा जो कि आपको याद रहेगी, लिखना है कि प्रजा, अगर क्वेश्चन आया तो प्रजाति को जीवों के एक समूह के रूप में परिभाषित किया गया है। जो प्रजाति होती है इसको जीव यानी जिस भी पशु पक्षी इंसान जिस भी प्राणी के अंदर जीव है यानी कि जू है उसके, उसके समूह के रूप में परिभाषित किया जाता है प्रजाति को, जो परस्पर प्रजनन और उपजाऊ संतान पैदा करने में सक्षम है। क्या परस्पर प्रजनन कर सके और संतान पैदा कर सके, उसमें सक्षम है, ठीक है, उसको हम प्रजाति कहेंगे। उसके बाद इसका मतलब यह है कि दो जीव एक ही प्रजाति के हैं, यदि उनकी संतानें हो सकती हैं और वे संतानें प्रजनन भी कर सकती हैं और संतान पैदा भी कर सकती हैं, उसको हम प्रजाति कहेंगे। या फिर हम अब लोग हम लोग कहेंगे उनको कि जिसके अंदर जीव है, ठीक है, आ, आ, जिसके अंदर जीव है वही होता है प्रजाति, और प्रजाति वही चीज़ है जिसके ए, अंदर जीव होता है, यानी कि जू होता है, मतलब जिसको आप लोग बनते हैं कि सांसें चलती हैं, ठीक है। तो पशु पक्षी भी हो सकता है, ठीक है, जानवर भी हो सकता है और इंसान भी हो सकता है, कोई भी, ठीक है, संसार में कोई भी प्राणी हो सकता है, ओके। जो इन सभी प्रोसेस को कर सके उसको हम प्रजाति कहेंगे, ध्यान रखेंगे, बेसिक सा पॉइंट। ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, इस बार भी आएगा, उम्मीद पूरी है। अगला भी क्वेश्चन बहुत ही पॉपुलर कई बार आ चुका है कि विश्व की प्रमुख जनजातियां बताइए, ठीक है। तो उत्तर लिखना है कि वर्तमान समय के तथाकथित विकसित समाज से दूर अपनी परंपरागत जीवन पद्धति, भाषा, वंशानुगत संस्कार, विशिष्ट रीति रिवाज, प्राथमिक व्यवसाय तथा अपनी सांस्कृतिक और सामाजिक विरासत को बनाए रखने वाले आदिवासी जनजाति कहलाते हैं, ठीक है। यानी कि वो व्यक्ति या फिर वो जनजातियाँ जो अपने रीति रिवाज जो उनका होता है, भाई कुछ इंसान होते हैं उनके कुछ अलग सिस्टम होते हैं, हर इंसान के अलग अलग भाई रीति रिवाज होते हैं और हर इंसान का अपना अपना अलग अलग व्यापार यानी कि बिजनेस होता है, ठीक है, और उनके अपने अपने कल्चर, रीति रिवाज, रहन सहन, सामाजिक सिस्टम होता है, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि वर्तमान समय में कथाकथित विकसित समाज से दूर अपनी परंपरागत जीवन पद्धति, वंशानुगत संस्कार, विशिष्ट रीति रिवाज, प्राथमिक व्यवसाय तथा अपनी सांस्कृतिक और सामाजिक विरासत को बनाए रखने वाले आदिवासी को हम जनजाति कहेंगे। यानी कि जो आदिवासी लोग होते हैं उनको हम जन जनजाति की संज्ञा देते हैं, ठीक है। और विश्व की कुछ प्रमुख जनजातियां हैं जिसमें से सेमांग, साकाई, बद्दू तथा खिरकीज, ठीक है, खिरगीज जो कि एशिया में है। कहाँ पर, कौन देश में? एशिया में है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। दूसरा है पिग्मी, पिग्मी जनजाति जो कि अफ्रीका में पाई जाती है। तीसरी है मसाई और फिर है बुशमैन जो कि अफ्रीका में जनजाति पाई जाती है। बोरो जो कि दक्षिण अमेरिका में जनजाति पाई जाती है। लेप्स जो कि यूरोप में पाई जाती है। रेड इंडियन एवं, ठीक है, एस्किमो, ठीक है, जो कि उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है। तो ये कुछ प्रमुख जनजातियां हैं विश्व की जिनको आपको ध्यान रखना, कहाँ किस देश में पाई जाती है उनका भी परिचय, कौन कौन सी जनजातियाँ उनका भी परिचय। अगला भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि संथाल जनजाति के बारे में बताइए। तो संथाल जनजाति का मुख्य जो निवास क्षेत्र है या फिर जहाँ पर संथाल जनजाति के लोग रहते हैं वो बिहार राज्य का एक छोट मतलब बिहार राज्य का एक छोटा सा इलाका है नागपुर का, जो कि पठारी भाग है। इस पठारी भाग में संथाल परगना, रांची, पलामू तथा हजारीबाग जिले में संथाली जनजाति प्रमुख रूप से केंद्रित हैं। ये फिर संथाल जनजाति के लोग वहाँ पाए जाते हैं। इसके अलावा उत्तरी बंगाल में वीरभूमि जिला, उड़ीसा में कटक जिला, पंजाब बंग, ठीक है, पश्चिम बंगाल की जूट मिलों तथा असम के चाय बागानों में संथाली लोग रहते हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे संथाल जनजाति के बारे में परिचय, ये भी इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है। अगला कि आखे आखेट के प्रमुख क्षेत्र, ये क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, आपकी इच्छा है, और हम इसको इग्नोर करें क्योंकि बहुत ही कम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो कि कई बार परीक्षा में पूछा जा चुका है, तो सिंपल सी बात है, इस बार आएगा ही आएगा, ठीक है। क्वेश्चन ये है कि जनसंख्या घनत्व से क्या आशय और इसके मतलब इसके बारे में बताइए। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि जनसंख्या घनत्व किसी क्षेत्र, कोई एरिया है या फिर कोई क्षेत्र है या फिर कोई जगह है, ठीक है, क्षेत्र विशेष की कुल जनसंख्या एवं उसी क्षेत्र विषय के क्षेत्रफल के अनुपात को दर्शाता है, अर्थात उस क्षेत्र विशेष में प्रति वर्ग किलोमीटर कीमी क्षेत्र यानी कि कीमी, ठीक है, किलोमीटर क्षेत्र पर औसत कितनी जनसंख्या निवास करती है को प्रदर्शित करता है। इस प्रकार जनसंख्या घनत्व क्षेत्र और जनसंख्या के मध्य अनुपात को इंगित करता है या प्रतिवर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर निकाला जाता है। इसे निम्न सूत्र द्वारा निकाला जाता है। जनसंख्या इक्वल क्षेत्र की कुल जनसंख्या पाँच क्षेत्रफल वर्ग किलोमीटर में, ठीक है। और घनत्व तो कई प्रकार का होता है, अभी ये ध्यान रखेंगे और जनसंख्या घनत्व क्वेश्चन पक्का आएगा। अगला भी क्वेश्चन कई बार आ चुका, थारू जनजाति, संथाल जनजाति, ये कॉमन क्वेश्चन होते हैं, हमेशा पूछे पूछे जाते हैं। और मैं आपको वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास करता हूँ जो पिछले वर्षों में कई बार रिपीटेड हैं और इस बार संभावना है आने की, वो हम आपको क्वेश्चन बता रहे हैं, उसका उत्तर बता रहे हैं, ताकि आप लोग मतलब कि अच्छे तरीके से एग्जाम की तैयारी कर सकें। क्वेश्चन का उत्तर है कि थारू जनजाति का निवास क्षेत्र उत्तराखंड के तराई प्रदेश के पश्चिम भाग में नैनीताल जिला व उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूर्व से लेकर पूर्व में गोरखपुर और नेपाल की सीमा तक फैला है। यानी कि थारू जनजाति के जो लोग हैं, थारू जो जनजाति है, ये नैनीताल और उत्तराख उत्तराखंड के तराई प्रदेश में और नैनीताल जो जिला है वहाँ पर, और प्लस उत्तर प्रदेश की कुछ एरिया हैं जैसे कि पूर्व एरिया में गोरखपुर, ठीक है, और नेपाल देश है, नेपाल की सीमा तक थारू जनजाति पाई जाती है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि यह क्षेत्र हिमालय पर्वत पादीय और शिवालिक क्षेत्र में नैनीताल, गोंडा, खीरी, गोरखपुर, पीलीभीत, बहराइच और बस्ती जिले में है। थारू जनजाति का सबसे अधिक जमाव नैनीताल जिले की बिलहारी परगना की नानक माता किलपुरी तथा टनकपुर बस्तियों के आसपास पाया जाता है। इस बात को ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर थारू जनजाति पाए जाते हैं इन इलाकों में, ध्यान रखेंगे। अगला भी क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है भी, कि ग्रामीण अधिवासों की कोई दो परिभाषाएं सॉरी दो विशेषताएं बताइए। तो ग्रामीण अधिवास की दो विशेषताएं, यानी कि बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, यानी कि गांव में रहने वाले जो लोग होते हैं उनकी आपको विशेषताएं बतानी है, ठीक है। ये ग्रामीण में जो अपना निवास करते हैं, तो पहला लिखना है ग्रामीण अधिवासों में कृषि की प्रधानता होती है, मतलब कि गांव के जो लोग होते हैं वो सबसे पहले किसी चीज़ को मानते हैं तो खेती यानी कृषि को मानते हैं, सबसे प्रथम स्थान पर कृषि को रखते हैं, तो कृषि की प्रधानता है। आधे से अधिक जनसंख्या कृषि कार्यों में लगी होती है। तो गांव में या फिर ग्रामीण एरिया में आप जाएंगे तो वहाँ पर ज़्यादातर लोग अपने खेत में कामकाज करते आपको मिलेंगे, ठीक है। और दूसरा पॉइंट है कि ग्रामीण अधिवासों में यानी ग्रामीण में रहने वाले लोग श्रम विभाजन स्पष्ट रूप से दिखाई पड़ता है। और कृषक के अतिरिक्त वैश्य, ब्राह्मण, नाई, धोबी, कुम्हार, लुहार एवं अन्य शूद्र जात के सभी लोग अपना कार्य करते हैं। मतलब कि ये नहीं कि दूसरे से काम कराए, वो अपना काम खुद ही निपटा लेते हैं भैया, जो हो सकता है। तो ये कुछ विशेषताएं हैं गांव में रहने वाले किसी भी व्यक्ति की, किसी भी समाज के लोग की। तो बेसिक सा परिचय इसी प्रकार लिखेंगे, अगर प्रश्न आएगा तो इम्पोर्टेंट है।
ठीक है। और अगला प्रश्न भी कई बार आ चुका है कि उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों के नाम बताइए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ चुका है। तो उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों के नाम में पहला है दक्षिणी अमेरिका में पाया, दक्षिणी अमेरिका में है, ठीक है, ये मैदान घास का, ठीक है, उष्णकटिबंधीय घास का जो मैदान है वो दक्षिणी अमेरिका में है, जिसको बोलते हैं कंपास और लानोज। दूसरा ऑस्ट्रेलिया और क्वींसलैंड में है, जिसको डाउनलैंड बोलते हैं, और अफ्रीका में है जिसको सवाना कहते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन कई बार आ भी चुका है, ठीक है, एग्जाम में, तो इस बार भी पूरी उम्मीद फंस सकता है। अगला है कि ऑस्ट्रेलो ऑस्ट्रेलोपिथेकस मानव की ए, कोई दो विशेषताएं बताइए। तो दो पूछ रहा है लेकिन यहाँ पर तीन प्रस्तुत हैं। पहला लिख देंगे कि छोटी मस्तिष्क धारिता जो आज बड़े आकार के कप में पाई जाती है उसी आकार की थी, और दूसरा है बड़े आकार के चवर्णक अग चवर्णक छोटे कृतंक तथा रत्नक दांत हैं। और तीसरा है ठीक है, कूल्हे की हड्डी तथा पैरों की हड्डियों में बनावट मानव के समान, ये होती हैं ऑस्ट्रेलोपि, ठीक है, लोपेथे लोपिथेकस मानव की विशेषताएं ध्यान रखेंगे। होमोसेपियंस के तीन प्रमुख शाखाओं के नाम। तो होमोसेपियंस आपने सुना ही होगा कि होमोसेपियंस मानव का वैज्ञानिक नाम है। तो होमोसेपियंस की प्रमुख तीन शाखाएं, नंबर एक है ग्रिमाल्डी मानव, दूसरा है क्रोमेगनन मानव और चौथ तीसरा है रोडेसिया सियाई मानव, ठीक है। तो ये होमोसेपियंस की तीन प्रमुख शाखाएं हैं जो कि होमोसेपियंस मानव का वैज्ञानिक नेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव प्रजाति से क्या आशय है या फिर मानव प्रजाति के बारे में बताइए। तो ये क्वेश्चन कई बार आ ही चुका है, इसको तो मैंने ऊपर ही बताया था शायद आप सभी को, इंपॉर्टेंट है तैयार कर लेंगे, ठीक है, तब पढ़ लीजिएगा, ओके। और अगला है कि एस्किमो जनजाति के निवास क्षेत्र बताइए। तो एस्किमो जनजाति के निवास क्षेत्र अमेरिका के उत्तर पूर्व में स्थित ध्रुव से सटे हुए ग्रीनलैंड के विशाल द्वीप से लेकर पश्चिम में अलास्का और बेरिंग जलडमरू मध्य के उस पार साइबेरिया के उत्तर पूर्वी नुकीले छोर तक फैली हुई है, ठीक है, एस्किमो जनजाति ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मानव भूगोल की उपागम के बारे में बताइए। तो मानव भूगोल के अंतर्गत भूतल पर मानव वर्गों और उनके वातावरण के पारस्परिक कार्यात्मक संबंधों तथा मानवीय तथ्यों के स्थानिक वितरण का अध्ययन किया जाता है। और इस अध्ययन के कई पक्ष हैं। मानव भौगोलिक अध्ययन के मुख्यतः चार उपगम हैं। कितने हैं मानव भूगोल के, कितने उपगम हैं? चार हैं, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वातावरण समायोजन क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला है कि मानव भूगोल की प्रमुख शाखाएं। तो मानव भूगोल की प्रमुख शाखाओं में आ जाएगा नंबर पे आर्थिक भूगोल, जनसंख्या भूगोल, बस्ती भूगोल, ग्रामीण एवं नगरीय, ठीक है, भूगोल और राजनीतिक भूगोल, सामान्य भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, ये सभी हैं मानव भूगोल की प्रमुख शाखाएं जिनकी आपको ध्यान रखना है। काफ़ी बार आ भी चुका है तो इस बार भी उम्मीद है पूरी फंसेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दैनिक प्रवास के बारे में बताइए और नगरीय अधिवास के बारे में बताइए। भी दोनों के दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो दैनिक प्रवास के बारे में आपको लिखना है कि स्थानांतरण का कल्पक्ष दैनिक प्रवास है। स्थानांतरण का सॉरी स्थानांतरण का काल पक्ष दैनिक प्रवास है। इसमें किसी महानगर या बड़े औद्योगिक नगर में मजदूरी करके अपनी आजीविका कमाने के लिए उस महानगर के समीपवर्ती गांवों या कस्बों के श्रमिक प्रातःकाल उस महानगर में चले जाते हैं और संयम काल को वापस अपने गांव या कस्बे को आ जाते हैं। श्रमिकों यानी कि मजदूर लो, लोग जो होते हैं, ठीक है, के अलावा पढ़े लिखे नर पढ़े लिखे नर नारियों को भी कुछ संख्या कार्यालय या फिर कार्यालय आदि में कार्य करने के लिए प्रतिदिन आते जाते हैं। इस तरह के प्रतिदिन के आवागमन को दैनिक प्रवास कहते हैं। मतलब कि कोई हमारे गांव से दो किलोमीटर तीन किलोमीटर कोई फैक्ट्री है, कोई कंपनी है या फिर कोई ऑफिस है, वहाँ पर हम काम करने जाते हैं और आते हैं वापस। तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे दैनिक प्रवास। ध्यान रखेंगे, बस सिंपल सा मतलब। इसी तरह आपको लिखना है नगरीय अधिवास के बारे में, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में पढ़ लेना है। नगरीय अधिवास उद्योग, व्यापार, प्रशासन, सुरक्षा, सांस्कृतिक सांस्कृतिक और मनोरंजन के केंद्र होते हैं। नगरीय अधिवासों में प्राथमिक क्रियाओं में सॉरी प्राथमिक क्रियाओं के बजाय द्वितीयक एवं तृतीयक क्रियाओं की प्रधानता होती है। जनसंख्या घनत्व तो अधिक होता है तथा यातायात एवं परिवहन साधनों आदि का समुचित विकास होता है। नगरीय अधिवासों में गांवों की अपेक्षा श्रम विभाजन, पेशों का विशेषीकरण तथा उग्र सामाजिक विषमता देखने को मिलती है। जनसंख्या में निर्भरता अनुपात कम है तथा प्रति व्यक्ति आय अधिक होती है। इस प्रकार लिखेंगे नगरीय अधिवास के बारे में, ठीक है। तो इसी प्रकार आपकी परीक्षा में कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको एक बात को ध्यान जरूर रखना है कि इस वीडियो में जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं इनमें से आपको ज़रूर आपकी परीक्षा में, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि सारे के सारे क्वेश्चन मेरे द्वारा बताए गए परीक्षा पूछे जाएंगे इस वीडियो से, लेकिन मैं इतना आपको भरोसा दिला रहा हूँ कि इस वीडियो से आपकी परीक्षा में कम से कम तीन से चार नंबर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इस बात को नोट कर लीजिए क्योंकि हमने वही सारे क्वेश्चन आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास किया है जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। बाकी हमारी और भी क्लासेज आएंगी, इसी तरह आपके एग्जाम की धीरे धीरे तैयारी हम कराते रहेंगे। बस आप डेली क्लासेज ज्वाइन करिए ताकि आपको हेल्प मिल सके। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप डेली व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।